हेलो गाइस, मैं ओम प्रकाश और मैं आज आपको बताऊंगा कि आप कम समय में, बहुत ही कम समय में, मिनिमम टाइम में आप biochemistry को कैसे कंप्लीट करोगे, ठीक है। Biochemistry one of the easiest subject होता है फ़र्स्ट ईयर का, तो आप उसको कम समय में कैसे कम आ, पढ़ सकते हो। बहुत सारे सीनियर्स बोलते हैं कि biochemistry पढ़ो ही मत, है ना, साल भर मत पढ़ो, एग्जाम टाइम में हो जाता है, पर ऐसा नहीं है, ठीक है। Biochemistry बहुत थोड़ा बहुत आपको टफ भी लग सकता है, क्योंकि जब आप साइकिल पढ़ने बैठोगे तो आपका पूरा दिमाग घूम जाएगा, है ना, क्योंकि आपको ये, ये साइकिल, ये साइकिल, ये साइकिल, ये साइकिल सारे मिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो आपको अगर हो सके तो आप थोड़ा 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 साल में पढ़ते रहना। पर जो मेरा हाल था, क्योंकि मेरे सीनियर्स मेरे को बोले थे कि मत पढ़ biochemistry हो जाता है, बट मेरा हालत टाइट हो गया था एंड में, ठीक है। बट ठीक है, समहाउ मैं अच्छे नंबर से पास हुआ। Biochemistry आप अच्छा स्कोर कर सकते हो और उसमें आपका गोल्ड भी आ सकता है। मैं फिर से बोलूंगा अपने इस वीडियो में, ये वीडियो सिर्फ उन बच्चों के लिए है जो अपने आप को एवरेज समझते हैं, ठीक है, मेरी तरह, जो टॉपर नहीं समझते अपने आप को, ठीक है, क्योंकि टॉपर तो सब पढ़ते हैं भाई, वो साल भर पढ़ते हैं, तो ये वीडियो उनके लिए है ही नहीं। साल भर पढ़ोगे तो आपका आराम से हो ही जाएगा, कोई दिक्कत ही क्या है, ठीक है। तो biochemistry, biochemistry कौन सा बुक पढ़ना है, ये बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं और बहुत बच्चे पूछते भी हैं, वो जूनियर्स मेरे को पूछते हैं कि सर मैं कौन सा बुक पढ़ूं, मैम तो ये बोल रही है, है ना, प्रोफेसर ये बोल रहा है, तो कौन सा बुक पढ़ूं, मेरे भैया ये बोल रहे हैं। तो देखो, मैं अपना ओपिनियन बताऊंगा आपको, ठीक है, आप वो यूज करके देखना, अगर आपको अच्छा लगे तो अच्छी बात है, नहीं लगे तो आप किसी और का भी ओपिनियन यूज कर सकते हो, ठीक है। आपको जिसमें आपको हेल्प हो रहा है, आपको जिसमें आपका मार्क्स अच्छा आ रहा है वो आपको करे, ठीक है। तो मेरे हिसाब से biochemistry का सबसे बेस्ट बुक था पंकजा नायक। पंकजा नायक का दो बुक आता है, एक मोटा आता है वो है सिर्फ पंकजा नायक है, और दूसरा बुक है एसेंशियल ऑफ पंकजा नायक। तो मैं अपने जूनियर्स को बोलते आ रहा हूं, मैं तुम्हें बोलूंगा, सबको बोलूंगा कि आप एक बार ट्राई जरूर देना एसेंशियल्स ऑफ पंकजा नायक, जो पतला सा है, ठीक है, वो मोर देन सफिशिएंट है आपके फाइनल एग्जाम के लिए, ठीक है। तो मैं जैसे कि मेरे जो फाइनल एग्जाम थे वो फेब में था और मैं जैन में स्टार्ट किया था बायोकेम को पढ़ना, ठीक है। आपको लगा कि मैं मजाक कर रहा हूं, बट ये ऑनेस्टली मैं सच बोल रहा हूं, ठीक है। तो आप मेरे किसी भी क्लासमेट से पूछ सकते हैं, वो आपको बताएंगे, वो मेरा हाल जानते थे, मेरा हाल क्या हो गया था, ठीक है, एंड में। पर ठीक है, मैंने हार नहीं माना था, बस ये आपको भी हार नहीं मानना है। अगर आपका भी हाल मेरी तरह हो गया है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप मेरे टिप्स फॉलो करिए, है ना, आपको बिल्कुल आपको अच्छा रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो बायोकेम कैसे पढ़ना है, बायोकेम दो भाग में डिवाइड है। पहला भाग क्या है, केमिस्ट्री। केमिस्ट्री किसका, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, लिपिड हो गया, प्रोटीन हो गया, है ना, डीएनए, आरएनए, ये सब हो गया। और दूसरा भाग क्या है उसका, साइकिल्स, ठीक है, उसके मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट जिसमें ग्लाइकोलाइसिस, ग्लाइकोजिनोलाइसिस, है ना, ग्लूको ग्लूकोनियोजेनेसिस, वो सब आता है। और metabolism of protein, metabolism of lipid, है ना, ये सब आता है। और लास्ट में मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, जो सेम टू सेम आप पढ़ के आए हो अपने ट्वेल्थ में, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, रेप्लिकेशन, ये सब आता है, पीसीआर, है ना, ये सब आता है जो आपको पढ़ा हुआ है, जो आप, आपसे बन जाएगा। तो देखो बात ये है कि जो केमिस्ट्री वाला पार्ट है ना वो थोड़ा इजी है, तो मैं आपको बोलूंगा कि वो आपके काफी जल्दी हो जाएगा। आप कहीं भी घूम रहे फिर रहे हो, है ना, तो आप उसको फोन में आप पढ़ सकते हो, ठीक है। और पंकजा नायक का केमिस्ट्री ऑफ कार्बोहाइड्रेट, लिपिड और प्रोटीन बहुत इजी है, ठीक है। मैं फिर से बोलूंगा, आपको हर चीज नहीं पढ़ना है, आपको हर लाइन नहीं पढ़ना है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखोगे तो उससे आपको क्या बोलते हैं, जो जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ उसको पढ़ना है आपको, ठीक है। किसमें? Biochemistry में। Biochemistry नहीं, आपको जितने भी 19 सब्जेक्ट्स है ना mbbs में, आपको कोई भी सब्जेक्ट में हर चीज पढ़ना नहीं होता है, आपको सिर्फ और सिर्फ जो जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ उसी को पढ़ना होता है, ठीक है। तो मैं वही बोलूंगा कि बायोकेम में आपको पहले केमिस्ट्री पढ़ना है। केमिस्ट्री काफी इजी है, आपका हो जाओगे। आप उसको पढ़े हो केमिस्ट्री को, आप उसको केमिस्ट्री को केमिस्ट्री सब्जेक्ट में पढ़े हो, है ना। डेस्ट्रोस क्या होता है, आ, आ, आपका क्या बोल, सुक्रोज हो गया, है ना, ग्लूकोज क्या होता है, कितने मॉलिक्यूल होता है, छह वे जो भी है, है ना, वो सब कितना होता है, है ना, एल डी, तो आप सब पढ़े उसको, ठीक है। केमिस्ट्री आपको इजिली बन जाएगा। आपको टफ लगेगा मेटाबॉलिज्म में जब आप आओगे। मेटाबॉलिज्म में बहुत सारे साइकिल्स आते हैं, तो आपको मेन मेन साइकिल पढ़ना है। Most important, most important cycle होता है आपका जो होता है वो होता है beta oxidation of fatty acid. ये आपका पांच मार्क्स या पंद्रह मार्क्स से क्वेश्चन आता ही आता है, ये हर साल आता है, ठीक है, और ये हर कॉलेज पेपर में आता है, ठीक है। तो आ, आपको ये वाला टॉपिक तो याद करना ही है, बाकी जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको भी आपको पढ़ना है। आपको साइकिल सिर्फ उसी के याद करना है, आप सारा साइकिल बिल्कुल नहीं पढ़ पाओगे। आप, आप जब अमीनो एसिड्स में आओगे, अमीनो एसिड कितने होते हैं, बारह तेरह कुछ होते हैं, तो आप बारह अमीनो एसिड को कैसे याद करोगे? सारे अमीनो एसिड्स के ट्रिप्टोफैन, आपका टायोसिन, है ना, फिर अलानिन, है ना, आपका लाइसिन, तो आ, तो ये जो है आपके इतने सारे हैं, आप इतने सारे के मेटाबॉलिज्म याद कैसे करोगे? तो जो जो इंपॉर्टेंट मेटाबॉलिज्म है सिर्फ उसको ही याद करना है। जैसे ट्रिप्टोफैन इंपॉर्टेंट है तो ट्रिप्टोफैन याद कर लो, लाइसिन इंपॉर्टेंट है तो लाइसिन याद कर लो। तो जो क्वेश्चन पूछा गया है ना मैक्सिमम टाइम आपके आ, पेपर्स में सिर्फ वही पूछा जाएगा, तो आप टेंशन बिल्कुल मत लेना। आप ये मत सोचना कि क्या पता वो आ जाए, अगर वो आएगा तो सिर्फ आपके लिए नया नहीं होगा, वो सबके लिए नया होगा, ठीक है। तो आप टेंशन मत लीजिए, जो नया आता है वो सबके लिए नया होता है, तो वो आप, उससे आपको दिक्कत बिल्कुल नहीं होगा। लेकिन हाँ, जो सब पढ़ के गए होंगे और आप पढ़ के नहीं गए होंगे, वो आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा, तो फिर एग्जामिनर सोचेगा कि यह बच्चा पढ़ा नहीं है, तो फिर आपको फेल होना तय है।
आप बिल्कुल भी इस गलतफहमी में मत रहना कि आप बायोकेम में आराम से पास रहोगे बिना पढ़े, बिल्कुल ऐसा नहीं होता है, ठीक है। मेरे जूनियर्स जो थे वो ऐसे सोचे थे और वो बायोकेम में फेल हो गए थे, ठीक है। एनाट में पास हो गए थे बट बायोकेम में फेल हो गए थे। तो आपको गलती बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। पंकजा नायक पढ़ना है, जितना हो सके साइकिल्स को याद करो। एक और गलती बता रहा हूँ, मेरे दोस्त वो गलती किया करता था, ठीक है, मैं काफी अच्छा दोस्त है वो। मैं जब उसके पास गया तो बायोकेम में वो साइकिल्स का कंपाउंड को याद करता था कि वो दिखता कैसे है, डायग्राम बना के याद करता था। ये गलती बिल्कुल मत करना, मैं उसको समझाया था, मैं आपको समझा रहा हूँ कि बायोकेम में आपको नाम याद होने चाहिए कि सबस्ट्रेट का नाम क्या है और आप कौन सा उसमें यूज कर रहे हो, ठीक है। आप यूज रिएक्टेंट कौन सा यूज कर रहे हो जिससे कि एक और सबस्ट्रेट बन रहा है, वो कैसे दिखता है, उसमें कितने स्ट्रैंड्स हैं, ये याद करने की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इससे आपको बायो, biochemistry आपका इजीली हो जाएगा। Biochemistry इजी सब्जेक्ट है, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, उसके प्रैक्टिकल्स भी इजी हैं और उसके थ्योरी भी इजी है, ठीक है। अगर आप biochemistry को अगर समय है अभी तो आपको गोल्ड लाना है, आपको एक डिस्टिंक्शन लाना है कुछ सब्जेक्ट में, तो biochem is a most easy subject उसमें, क्योंकि उसके टीचर्स भी अच्छे होते हैं, वो डिपार्टमेंट ही अच्छा होता है हर कॉलेज का, उसमें आपका डिस्टिंक्शन लाना काफी ईजी होता है। मेरे भी अच्छे मार्क्स आए थे बट मैं 10 मार्क्स से चूक गया था क्योंकि मैं काफी लेट स्टार्ट किया था और जो बच्चा मिड ऑफ सेम में स्टार्ट किया था उसके डिस्टिंक्शन आ भी गए थे। तो बायोकेम काफी अच्छा सब्जेक्ट है, तो वो आपको काफी अच्छा नंबर दिला सकता है, ठीक है। आपको बुक कौन सा पढ़ना है, पंकज नायक पढ़ना है, साइकिल को याद करिए, साइकिल को बार बार रात को सोने के पहले एक बार देख के सोइए, आपके दिमाग में वो थम जाएगा, ठीक है। तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब करो चैनल को मेरे और लाइक करो, ठीक है। आपका एक सब्सक्राइब और लाइक मेरे को मोटिवेट करता है कि मैं ऐसी वीडियो और बनाऊं, ठीक है, जिससे कि आपका भी हेल्प हो सके मेरे एक्सपीरियंस के थ्रू, ठीक है। और आपको लगता है कोई आपका दोस्त है जिसको इस वीडियो की नीड है, आप प्लीज इसको शेयर करिए, क्योंकि ये जितना शेयर होगा उतना मेरे को भी अच्छा लगेगा और आपको भी हेल्प होगा, आपके भी दोस्तों को हेल्प होगा, ठीक है। हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank.